बड़े हर्षकी बात है कि इस साल स्वास उतकृष्ट विद्याले से 82 विद्यार्थियों का जेई एडवांस के लिए चाहिन हुआ है और उसमें पिशेश रूप से जो सुपर हैंडे इजना अंतरगत इस बिद्याले में बिद्यार्थी निवास रत होकर कि अपना अध्यान कर रहे हैं औAR निगहां ओभूर अभी तक लगातार श्रीम का प्रिणाम है इन विद्यार्तिहों की तैयारे कोई एक दो धिन और एक एमोने के नहीं होती। इन्हों ने अभी तक जो अपना दियन किया है पूर 15 विजों किया है। इसनु कैशन की यह प्रिणाम है। इनके परिवार ने इनको सपोर्ट किया है तो एक मिला जोला परिणाम बिद्देयरती का खुद का, उसके परिवार का, सिच्चकों का और इस पूरे बिद्द्दयाय प्रवेश का उसका नतीजा है कि बिद्द्द्द इतनी उस्षितर की सबलता प्राप्त कर रहा है मुझे लगता है पांथ, पिछले पांथा सालों में लगवग बेड़ सो दूसे दोसो दिख विधियारती जेई क्लास कर चुके हैं, और यह हब बनता जा रहा है, प्रदेश में जेई, नीट, सीपीटी और क्लैट के लिए यह से सुन जाना जाता है, कि जो बच्चे अपने थीपीज के सात्म के छोड़ से साथ मेरेट में आना जाते है, और वो साथ में ही प्रदेश की निकालना जाते है, उनके लिए यह था सुवारर सुथ कर की च्विधियले इसाव्ड़िया परश्र कया है, यह बच्चे आते हैं, बच्चेज कल दो कहादी को बचते हैं, आलन मेरा नाम सीतल सिंग है मैं रीवा से हूँ वर्स 2022 में सुपर हंडड़ के थुरू मेरा यहां चेयन हुआ था मैं सुभास एक्सिलेंस में भी बारवी में अध्यान रत हूँ मेरा अभी जनवरी अटेंट में 99.39 पर सेंटाइल आया है मैं यहां जो है सुपर हंड़ के थुरू आया तो यहां के टीचर्स द्वारा मुझे गाइडेंस दिया गया कि जैए मेंस में कैसे अपियर होना है यहां पर हमें इक्स्टा टाइम में कोचिंग दिला जाती है और र कोचिंग और उसके लावा अपने चार से पांच घंटे सेल्फी स्टडी में स्कूल का होमवर्क तो एक दो घंटे हो जाता था फिर कोचिंग का होमवर्क दो तीन घंटे साम को और फिर अपने से प्रैक्टिस करना यह हमारा डेली का रोटीन था और ऐसे ही गर के मैंने इतने समय में ही गरना है तो उसको सेट करके में चलता था और स्कूल का अलग से था ही फिर मेरा नाम पावनरा है मैं अट्शिंगपुर जो लेके एक छोटे से गाउं से आया हूं मैं शुभास एक्सेलेंसी स्कूल भोपाल में पढ़ता हूं बर्स 2022 में सुपर हंडर्ड योजना के माध्यम से मेरा यहां पे एड़िशन हुगा यहां पे हमें जेई के लिए कोचिं के सिक्षकों के सहयोग्षे मैंने जन्वरी में जेई में 98.18 परसेंट आयले क्राप्त किये हैं आप कितने गंटे पढ़ाई करते हैं आप मैं 8 से 10 गंटे पढ़ाई करता हूं जिसमें कोचिंग शामिल क्या स्टेटजी रही जेई में निकालने के लिए जो कोचिंग में हमें नोट्स बना बनवाय जाते थे वो नोट्स इभम कोच बुक को रिफर करके हमने पढ़ा और तो हमारे जो टीचर्स होते थे वो हमें गौाइड करते थे कि कैसे जी में जी मेंस और एडवांस के लिए हमें तैयारी करने होती हैं है मैं मेरा नाम साहिल पाल है मैं सत्ना जिले के छोटे से गाउं से आया हूं मेरा वर्स 2022 में या अत्राल नाम 18 engage मेरा summer今日 Chev Rail hashtags 22 में यहां bushes हुआ तसे मेरा यहां anchormiesnoा बाद में हमें हमें से कोचिंग प्रोवाइट की गई जिसमें जई की तैयारी कराई जाती थी मैं नित प्रति दिन आठ से दस घंटे पढ़ाई करता था उसमें से च्छे घंटे कोचिंग रहती थी और इक स्टाटर आजी से आट से बारता की स्कूल भी लगती थी वह स्कूल भी प्रति दिन जाया करते थे ते मैं प्रति दिन यही आट से दस गंटे प्लेने के लिए अभी तो एड़वांस का सोचा है अगर नीकल जाता है तो फिल तो आई-ई-टी ही सही रही है हम दो में प्रत कि यहां के टीचर बहुत ही अच्छे हैं मतलब हमको वह गाइड करते थे कि कैसे जही मिन्स निकालेंगे अभी एड़वांस के लिए भी वह गाइड करते हैं कि कैसे निकलेगा आंगे चलके आंगे हमें क्या स्ट्रेटिजी अपना ना है कि मेरा नाम रभी राजव शुकरमा है मैं दमवी जिले के एक हटा सहर से हटा सहर में रहता हूँ बर्स 2022 में मैं सुपर हंडेड सुपर हंडेड स्कीम के द्वारह यहां पर आया जिसमें हमें कोचिंग प्रूवाइड कराई गई तथा यहां के टीचरों टीचरों परिक्चा में 97.23% पराप्त की है